गुड पॉर्निंग एबरीबडी, हम पढ़ रहे हैं संग सिलेंटेटा की मुख्य लक्षन और उसका वर्गी करन विगत क्लास में हमने देखा संग सिलेंटेटा क्या है और उसकी मुख्य लक्षन क्या होते हैं आज हम पढ़ने जा रहे हैं संग सिलेंटेटा का वर्गी करन तो classification जब हम संग सिलेंटेटा को कर रहे हैं इसमें आप ध्यान दे हम इस Phylum को तीन Classes में बाट रहे हैं आर्थात इस संग में तीन वर्ग हैं पहला वर्ग Class Hydrozoa हाइड्रो प्लस जोवा हाइड्रा प्लस जोवा तो हाइड्रा का शाब्दिक अर्थ होता है वाटर सर्पेंट अर्थात जल सर्प तो इस प्रकार के जीव जो जल में हैं उन्हें हमने कहा हाइड्रो जोवा अब हाइड्रो जोवा कैसे होते हैं हाइड्रो जोवा सॉलिटरी हो सकते हैं अर्थात ये एकल हो रह सकते हैं ये निवह में मिल सकते हैं ये स्थान बददवस्ता में हो सकते हैं और ये स्वतंत्र तैरने वाले स्वरूपों में भी पाई जा सकते हैं इन प्राणियों में radial सम्मिती पाई जाती है जैसा कि ये silentrates हैं तो क्या है? diploblastic diploblastic होने के नाते बाहर एक्टोडर्म और अंदर वाली डर्म जिसे हम कहते हैं gastrodermis इन दोनों की मद्ध में silentrata में जो material है वो क्या है? mesoglia और hydrozoa का mesoglia है वो non-cellular है gelatinous होना तो glue, meso मद्ध में जो glue life substance है लेकिन hydrozoa का जो है mesoglia में cells नहीं पाई जाती इसलिए हम इसे specify करते हैं कि इसकी mesoglia non-cellular और gelatinous होती है इसकी जो gastrovescular cavity है उसमें stomodium नहीं पाया जाता ये जीव polymorphism दर्शाते हैं इनके अंदर जो sex cells का development है, origin point of view है वो है ectodermal ये यहां ध्यान देने की बात है कई बार प्रश्ण आता है कि hydrozoa के sex cells किस तरहें से origin प्रदर्शित करते हैं तो यहां ध्यान देने, इनका origin है ectodermal और यहां चित्र परिचित है आप इस सब चित्र से ये है hydra hydra ऐसा silentrate है जो fresh water में भी मिलता है इसमें ये यहां पर समानी रूप से हमें दिखाई दे रहे हैं ये इसके tentacle ये यहां पर pestis और ये ovary ये इसमें bird यहां जो उपर बिंदू ये है दिखाई दे रहा है ये है इसका mouth और mouth जिस stage पर है अर्था यहां जो नीचे हमें दिखाई दे रहा है कि अलोईश जलत में ये है इसका hypostome तो इस प्रकार ये कुछ characters जो hydra में हमें spurt होते हैं और hydra well known example है hydrozoa का तो ये हुई एक class next पर चलते हैं हम दूसरी class valley fishes आती हैं ये पूंट तहां marine है इनमें चुकि अभी मैंने आपको बताया है मेडिूसा फॉर्म प्रभावी होती है और मेडिूसा का जो shape है वो bell या umbrella shaped होता है इनमें वास्तविक वीलम का अभाव होता है इनके tentaculocytes जो है वे marginal position पे होते हैं और समवेदनांगों की तरह कारिय करते हैं इनमें polyploid generation का अभाव है अर्थार polyp अवस्था जो है वो नहीं पाई जाती जैसा कि मैंने आपको प्रारम में ही इसके बताया कि यहाँ पर medusa अवस्था प्रभावी होती है और इनकी जो gastrovescular cavity है उसमें stomonium नहीं पाया जाता तो गौर कीजे यहाँ पर कुछ इस तरहें के character मिलेंगे जो दूसरी class के साथ जब आप तुलना करेंगे तो समझने में आसान होंगे वहाँ पर आपने देखा mesoglia में जो cell सेवे नहीं है non-cellular mesoglia थी यहाँ की mesoglia में समानिता cell पाई जाती है इनके gonads endodermal origin के होते है इसका परीचित example aurelia ठीक है यह aurelia अब आप गौर करें यह umbrella shape इसमें यह इसके marginal tentacle यह यहाँ पर gonad और यह इसकी arms तो इस प्रकार एक umbrella form cup shaped structure यह side वाले diagram में भी आप देखें और स्तिती स्पष्ट होती है तो यह हमें यहाँ पर दिखाई देता है aurelia ठीक है पूरु में आपको मैंने एक बार बताया था कि जब हमें इसके लक्षन पढ़ रहे थे तो इसमें planula, hydrula, skyphostoma और इफाईरा लार्वा पाए जाते हैं तो वहाँ पर obelia में आपको बताया था planula प्लस hydrula यहाँ पर planula के विकास की जो अगली अवस्था होती है वो है skyphostoma और इससे transverse vision से develop होते है इफाईरा तो यह जो है यह इसके लार्वल अवस्था को भी represent करते हैं अब हम इसके अंतिम क्लास पे चलते हैं जो है anthozoa, anthos का मतलब होता है flower इसके माइने है flower तो इसके जो जीव हैं उनका जो अपर पार्ट है उसमें tentacles अधी की उपस्तिती के कारण उनका एक resemblance at a glance flower की तरह दिखाई देता है अब यह एकल हो सकते हैं यह निवही हो सकते हैं और यह marine forms होती हैं इनके अंदर medusa अवस्था reduced और polyp अवस्था developed होती है इनके स्टोमोडियम में साइफेनोगिल पाई जाती हैं इनकी gastrovescular cavity में जो septa हैं और misentries हैं उनमें दंश कोशिकाएं भी पाई जाती हैं यह आप पढ़ रहे हैं एन्थोजवा के मुख्य लक्षन इस class को दो subclasses में बाटा एक octocorelia octocorelia और दूसरा है hexacorelia hexacorelia तो अब इस slide पे हम आते हैं octocorelia इसके अंदर आठ tentacles पाई जाते हैं इसलिए हम उसे कह रहे हैं octocorelia इसका परीचित example है elsionium इसमें आप देख रहे हैं यह polyp पवस्था है polyp पवस्था प्रभावी है यह इसका star form इसके उपर इस तरहां छोटे छोटे हमें यहां दिखाई दे रहे हैं polyp यह आप देख पा रहे होंगे यहां पर इसमें है polyp और जो दूसरी है वो है hexocorelia hexocorelia में फिर आप इसके नाम पे गुणन करें कि इसमें tentacles 8 नहीं होते हैं ठीक है और इसके अंदर जो misentries हैं इसकी gastrovescular cavity को अगर हम animal को cut करें तो इसके अंदर की जो gastrovescular cavity अंदर हमें दिखाई देगी उसमें misentries पाई जाती हैं और उन misentries की संख्या 6 या 6 के गुणन में होती है तो hexocorelia इस तरह ये complete हुआ संग सिलन्टेटा का वर्गी करन धन्यवाद